तो नमस्कार, आदाब, सत् श्री अकाल, राम राम, खम्मा घणी दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल The Success में। तो दोस्तों आज हम इंटरव्यू डिस्कस कर रहे हैं, आ, मतलब मेंबर का नाम नहीं पता, ये इनका इंटरव्यू डेट इक्कीस छः दो हज़ार इक्कीस है, इक्कीस जून को इंटरव्यू था और इवनिंग टाइम था, ठीक है। और बोर्ड था कटारा सर का। इनकी हॉबी है ट्रैवलिंग, मोबाइल फोटोग्राफी, ठीक है, ट्रैवलिंग करते हैं और मोबाइल से फोटोग्राफी का चाव है। इसके अलावा इसके अलावा है ब्लॉग राइटिंग और डिस्कशन ऑन I R. मतलब इतनी सारी हॉबी बंदे ने लिख दी है कि सामने वाला हॉबी ही पूछता रहेगा, सब्जेक्ट पे आएगा ही नहीं, इतनी सारी हॉबी लिख दी है। देखते हैं इन हॉबीज़ लिखने का फ़ायदा इन्हें मिलता है कि नहीं। इनके क्वेश्चन हम जब डिस्कस करेंगे तब हमें पता चल जाएगा। Currently working in Rajasthan government education, M A NET J R F. तो मतलब ये स्कूल टीचर है या फिर क्या है, गवर्नमेंट एजुकेशन लिखा है इन्होंने, और एम ए कर रखी है इन्होंने, नेट जे आर एफ कर रखी है इन्होंने। तो इंटेलिजेंट दिख रहे हैं, मतलब क्वालिफिकेशन शानदार है, इसके साथ ही इतनी सारी हॉबीज़ भी हैं, ठीक है। तो सबसे पहले चेयरमैन सर मतलब कटारा सर ने पूछा टेंथ कहाँ से की, ट्वेल्थ कहाँ से की, ग्रेजुएशन कहाँ से की, पीजी कहाँ से की और किस सब्जेक्ट में की और कौन कौन से स्कूल से की, है ना। ये चार पांच क्वेश्चन बन जाते हैं, चार पांच क्वेश्चन पूछ लिया। वर्किंग हो तो ये पूछा, फिर किस सब्जेक्ट में और कहाँ पे पोस्टेड हो, मतलब कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाते हो और अभी कहाँ पे पोस्टेड हो, अभी किस पोस्ट के लिए एंड अभी पोस्ट अभी किस पोस्ट के लिए चाहते हो, मतलब किस पोस्ट के लिए ट्राई कर रहे हो अभी, मतलब आर एस बन के। I think ये प्रोफेसर होंगे या तो या फिर लेक्चरर होंगे, इसलिए इनसे यह क्वेश्चन पूछा गया है कि अब आर एस में आप क्या बनना चाहते हो, ठीक है। तो क्या अकेला आदमी समाज सेवा और व्यवस्था को बदल सकता है, मतलब इन्होंने पूछा, बोला होगा कि सर मैं ये बनना चाहता हूँ ताकि समाज में ये बदलाव ला सकूँ। तो फिर इनसे नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसे पूछा गया कि क्या अकेला आदमी समाज और व्यवस्था को बदल सकता है, कितना चेंज ला सकता है और कैसे। तो इन्होंने कहा होगा कि सर बदल नहीं सकता, लेकिन अपने हद तक बहुत कुछ चेंज ला सकता है, मतलब अपने हद तक जितना चेंज लाया जाए वो भी काफ़ी है। तो इनसे सेकंड पूछा गया कि कितना चेंज ला सकता है और कैसे ला सकते हो, ठीक है। फिर पूछा गया टूरिस्ट और ट्रैवलर और नोमेडिक में क्या अंतर है, जो इनकी हॉबी है ट्रैवलिंग, तो टूरिस्ट, ट्रैवलर और नोमेडिक में देखिए क्वेश्चन की वैरायटी देखिए आप। टूरिस्ट मतलब ट्रैवलिंग इनकी हॉबी है, तो देखिए क्वेश्चन कहाँ से आया है। टूरिस्ट क्या होता है, ट्रैवलर क्या होता है और नोमेडिक क्या होता है, ठीक है। तो कितना मतलब हम सोच भी नहीं सकते ना, ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया इनसे। और ये हॉबी आपकी कैसे डेवलप हुई, ऑब्वियसली ट्रेवलिंग हॉबी है तो कुछ ना कुछ तो रीज़न होगा डेवलपमेंट का, तो कैसे डेवलप हुई, ठीक है। फिर मेंबर फर्स्ट ने पूछा ट्रैवलिंग क्या है, कहाँ कहाँ घूम चुके हो आज तक, कैसे घूमते हो और कैसे मैनेज करते हो जॉब के साथ। ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, गवर्नमेंट जॉब में हम जब होते हैं तो छुट्टियाँ बहुत कम हो जाती हैं और जिस दिन छुट्टी मिलती है फिर उस दिन ऐसे ही मन करता है कि रेस्ट ही कर लिया जाए। तो ये और फिर उसमें ऐसी हॉबी डालना ट्रैवलिंग तो अपने आप में मायने रखता है। तो इनसे ऑब्वियसली एक क्वेश्चन बनना था कि किस तरह से मैनेज करते हो आप जॉब के साथ में। फिर विंध्य पर्वत कहाँ पर है, साउथ राजस्थान में। फिर सतमाला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में मिलती है।
सीता माता वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में मिलती है, है ना। मतलब ये कुछ पूछा होगा कि विंध्या पर्वत कहाँ पे है, मतलब ये पूछा तो इन्होंने बताया होगा कि सीता माता जो wild life wild life sanctuary अभ्यारण्य है उसमें मिलती है, ठीक है। इसके अलावा इनसे पूछा गया कि बारह में बारह में भी सीता माता का मंदिर है, टोल्ड सीता बाड़ी का मंदिर है, है ना। इन्होंने बोला कि कि इनसे पूछा गया कि क्या बारह में भी कोई सीता माता का मंदिर है, तो इन्होंने कहा नहीं सर, वो सीता माता नहीं है, सीता बाड़ी है। तो मतलब गजब का नॉलेज लग रहा है मुझे तो। सिग्निफिकेंट ऑफ सीता बाड़ी, है ना, ये इनसे पूछा गया। बारह में कहाँ कहाँ घूम चुके हो, ठीक है। कोटा के नज़दीक पैलेसेस में घूमे हो क्या, किस टाइप के पैलेसेस पर घूमना पसंद करते हो। तो आप देख रहे हो, देखो कटारा सर के क्वेश्चंस में सिर्फ पहले डीएफ से क्वेश्चन आए हैं, फिर हॉबी से क्वेश्चन आए हैं। सेकंड मेंबर सिर्फ हॉबी से पूछ लिया, और अभी तो एक ही हॉबी कवर हुई है ट्रैवलिंग। आगे देखते हैं आगे मेंबर किस तरह से चलते हैं, ठीक है। मेंबर सेकंड ने पूछा एडमिनिस्ट्रेशन में आने से आने का कहाँ से लगा और क्यों, मतलब आने का मन कैसे हुआ और क्यों। कभी किसी एडमिनिस्ट्रेशन से मिले हो क्या, ये पूछा गया। इतने टाइम के बाद भी समाज की प्रॉब्लम्स ख़त्म नहीं हो, ख़त्म क्यों नहीं हो पाई है, ये इनसे सिंपल जो क्वेश्चन होते हैं कि हम आर एस बनते हैं तो हमसे ये क्वेश्चन बनते ही हैं। क्या प्रशासन ने अपना काम ठीक से नहीं किया है, क्यों भाई प्रशासन ये मतलब हम प्रशासक क्यों बनना चाहते हैं, समाज की प्रॉब्लम्स कम करने के लिए। तो इनसे पूछा गया कि भाई इतने टाइम में तो समाज की प्रॉब्लम कम हुई नहीं, तो मतलब क्या कि आज हम आज से पहले हमसे पहले जो प्रशासक आए थे क्या उन्होंने किसी ने भी अच्छा काम नहीं किया। अर्बन लोकल बॉडीज़ में क्या कर सकते हो एडमिनिस्ट्रेटर बनकर, अर्बन और लोकल बॉडीज़ में, अर्बन लोकल बॉडीज़ में आप क्या करोगे जब आप आर ए एस बन जाओगे। क्या वजह है कि अर्बन लोकल बॉडीज़ में प्रशासक ठीक से काम नहीं कर पाते हैं, तो बहुत सारे दबाव उन पे होते हैं, ठीक है। फिर सेकंड हॉबी से क्वेश्चन आता है, ब्लॉग राइटिंग और मोबाइल फोटोग्राफी दोनों ट्रैवलिंग के साथ करते हो या फिर इनसे अलग, इनके अलग भी करते हो, ठीक है। लास्ट टाइम कहाँ पे ट्रैवल किया था और उससे क्या-क्या सीखा, और दाल हाउसेस का नाम कैसे पढ़ा और हिस्ट्री में क्या रोल है, डलहौजी सॉरी डलहौजी का नाम कैसे पढ़ा और इनका हिस्ट्री में क्या रोल है। तो डलहौजी हमारे गवर्नर जनरल थे दोस्तों, उनके स्थान पे उनके नाम पे मतलब इन्होंने जो लास्ट ट्रैवल किया है तो इन्होंने पक्का डलहौजी का नाम लिया होगा, इसलिए बोला कि डलहौजी का नाम कैसे पड़ा, तो इन्होंने बोला होगा सर भारत के गवर्नर जनरल रहे हैं तो हिस्ट्री में इनका क्या रोल है। तो डलहौजी ने दोस्तों बहुत सारे कार्य किए थे, हम पढ़ते हैं हिस्ट्री में, तो वो इन्होंने कुछ कार्य गिनाए होंगे। धर्मशाला का सिग्निफिकेंस पूछा क्योंकि धर्म डलहौजी के पास में ही धर्मशाला है, तो उसका सिग्निफिकेंस इनसे पूछा गया, ठीक है। अब मेंबर थर्ड, तो इसमें भी देख रहे हो, देखो फर्स्ट मेंबर ने पूरा ट्रैवलिंग से पूछ लिया, सेकंड मेंबर ने थोड़ा सा प्रशासक के बारे में पूछा और फिर उसकी हॉबी पे आ गए, इनकी पे सारा हॉबी पे चला गया, ठीक है।
फिर मेंबर थर्ड पूछते हैं, ग्रेड पे तो बराबर है दोनों के, फिर क्या करोगे आकर? मतलब इन्होंने अपने पोस्ट का नाम नहीं बताया I think, है ना। हाँ, currently working in Rajasthan government education, M A NET J R F. तो या तो ये प्रोफेसर है या फिर ये लेक्चरर है, तो इसलिए इनको कह रहे हैं कि ग्रेड में तो दोनों के बराबर ही है, फिर आर ए एस से क्यों बनना चाहते हो, इससे ज़्यादा है क्या, फिर क्यों आना चाहते हो? तो इन्होंने कहा होगा सर ग्रेड पे बराबर नहीं है, मेरी तो इनसे ज़्यादा है। तो दोस्तों गजब की पर्सनैलिटी होती है ऐसे कि ग्रेड पे, मतलब R A S I A S ऐसी ही पोस्ट होती है जिनका रुतबा इतना शानदार होता है कि लोग पैसों को भी पीछे भूल जाते हैं, और जो प्रेस्टीज होती है, जो समाज के लिए कार्य करने का हमें मौका मिलता है, वो इन्हीं फील्ड्स में मिल सकता है। हम लोगों के बीच जाते हैं, फील्ड में जाके काम करते हैं, तो यही वो मतलब एक प्रेरणा होती है कि हमें इंस्पायर करती है R A S I A S बनाने के लिए। लोग इतनी अच्छी अच्छी जॉब छोड़ के, कोई डॉक्टर छोड़ के आई ए एस बन रहा है, है ना, कोई साइंटिस्ट I A S बन रहा है, कोई टेक्नोलॉजी वाला आई ए एस बन रहा है ना। ऐसे ही आर ए एस में भी अपने होता है कि देखिए अब ये शायद से लेक्चरर, वो ये है कॉलेज लेक्चरर है, और कॉलेज लेक्चरर छोड़कर, क्योंकि ग्रेड पे कॉलेज लेक्चरर की ज़्यादा होती है, फर्स्ट ग्रेड की तो लगभग बराबर सी ही होती है, कुछ कम ही होती है आर ए एस के मुकाबले, दस पंद्रह हज़ार शायद दस हज़ार का फ़र्क ही होता है, कम ही होती होगी I think. तो मतलब इनकी ज़्यादा है तो ऑब्वियसली एक प्रोफेसर है, प्रोफेसर छोड़ के आर ए एस पे आना चाहते हैं, तो आप समझ सकते हो कि आर ए एस में कौन सी ऐसी वो अट्रैक्शन होता है कि लोग आना चाहते हैं इस जॉब में। लाइफ से क्या चाहते हो आप, सेटिस्फिकेशन ऑफ लाइफ क्या है? ये इन्होंने कहा होगा कि लाइफ से मैं सेटिस्फिकेशन चाहता हूँ, तो उन्होंने सेटिस्फिकेशन ऑफ लाइफ क्या है? प्रशासक रात भर सो नहीं पाते हैं, फिर सेटिस्फिकेशन और शांति कैसे मिलेगी? तो दोस्तों ऑब्वियसली हम लोग रातों को सो नहीं पाते हैं, हमें बहुत काम करना पड़ता है, लेकिन जो हम गरीबों किसी की मदद कर पाते हैं वो सेटिस्फिकेशन होता है। जिस दिन हम किसी का भला करते हैं वो सेटिस्फिकेशन होता है, है ना। वो हमें इस लाइफ में मतलब ऐसा नहीं है कि टीचर बन के नहीं कर सकते, प्रोफेसर बन के नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं। हर एक व्यक्ति अगर अपनी ड्यूटी भी ईमानदारी से करे तो भी हम कहीं ना कहीं सर्व कर रहे हैं लोगों को। लेकिन दोस्तों इसमें थोड़ा सा ज़्यादा होता है, करने का मौका ज़्यादा मिलता है हमें, और हमारे हाथ में थोड़ी सी पावर भी ज़्यादा आ जाती है। टीचर हूँ तो मैं जैसे टीचर हूँ, लेकिन इतनी ज़्यादा पावर नहीं होती है ना। मैं टीच बच्चों को पढ़ा सकती हूँ, लेकिन अगर मुझे बच्चों के लिए जैसे कोई स्कूल में टॉयलेट नहीं है तो मुझे बच्चों के लिए टॉयलेट बनवाना है, तो मेरे हाथ में पावर नहीं है। मैं प्रिंसिपल को बोलूँगी, फिर प्रिंसिपल आगे पहुँचाएंगे बात को, पता नहीं वो परमिशन देंगे नहीं मिलेंगे, हमें बजट मिलेगा नहीं मिलेगा, है ना। तो वो पावर, फिर मैं जब ये परेशानियाँ देखती हूँ तो फिर मुझे लगता है कि भाई आर ए एस में जो पावर है, एक ऑफिसर में जो पावर है, वो भी हमारे पास होनी चाहिए, ताकि हम सोसाइटी को और ज़्यादा सर्व कर पाएँ, है ना, और ज़्यादा वेलफेयर कर पाएँ। तो यही अट्रैक्शन इस जॉब में है, और इसीलिए सब मतलब इसी को सेटिस्फिकेशन ऑफ लाइफ बोलते हैं। लाइफ चेंज और, और हेल्प टू तो इस जॉब में भी कर सकते हो। ऑब्वियसली जैसे मैंने कहा, उन्होंने भी यही जवाब दिया होगा, लाइफ चेंज करना चाहता हूँ, हेल्प करना चाहता हूँ, तो इन्होंने सेम क्वेश्चन की इस जॉब में भी वो कर ही सकते हो। अगर लाइफ में आठ दस लोगों की लाइफ बदल भी जाए तो सेटिस्फिकेशन देगा या फिर छोटी छोटी हेल्प सेटिस्फिकेशन देगी? मतलब आप आठ दस लोगों की लाइफ को पूरी तरह से चेंज कर देते हो वो सेटिस्फिकेशन देगा या फिर ये छोटी छोटी चीज़ें हैं वो सेटिस्फिकेशन देगी आपको, ठीक है, ये इनसे पूछा गया। इसके अलावा करंट जॉब में ज़्यादा सेटिस्फिकेशन मिल सकता है आपको, ये मेंबर ने इनसे बोला। इससे शॉर्ट टर्म का हैप्पीनेस मिलेगा बस, है ना। आपको कौन सा सब्जेक्ट, आप कौन सा सब्जेक्ट पढ़ा रहे हो, फिर इनसे पूछा गया। अब सेंट्रल विस्टा बन रहा है क्योंकि 2026 में डीलिमिटेशन होगा, इससे पहले कब डीलिमिटेशन हुआ था? तो दोस्तों ये मैंने, अगर आप लोग जो मेरा करंट देखते हैं वो लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि मैंने ये पूरा पढ़ाया आपको डीलिमिटेशन क्या होता है, अब तक कितनी बार हो चुका है, लास्ट कब हुआ था, आने वाला कब होने वाला है। तो कमेंट करके बताइएगा कि अब तक कितनी बार डीलिमिटेशन हो चुके हैं, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन बताइएगा कि लास्ट डीलिमिटेशन कब हुआ था। तीसरा क्वेश्चन बताइएगा कि अब कब होने वाला है, सीमांकन परिसीमन कब होने वाला है आने वाले भविष्य में। तो वो तो इन्होंने खैर बता ही दिया 2026 में होने वाला है। तो पहला कब हुआ था और कौन से आर्टिकल में लिखे गए हैं ये चीज़ भी आप बताइएगा, ठीक है। देखती हूँ कितना याद रख रहे हो आप लोग। और ध्वनिमत और शायद ये पॉलिटिकल के टीचर होंगे इसलिए ये सेंट्रल विस्टा वगैरह आ गए। ध्वनिमत और कास्ट वोटिंग में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। अभी गवर्नमेंट ने एग्रीकल्चर बिल पास किए हैं तो क्या संसद जो भी लॉ पास करती है वो सही करती है, है ना, तो ये इनसे पूछा गया। और संसद द्वारा बनाए गए लॉज पर कोई लिमिट है क्या, एज ए डेमोक्रेसी और एज ए एकेडमिशियन बताइए कि क्या संसद द्वारा बनाए गए लॉज पर कोई लिमिट है? बिल्कुल लिमिट है दोस्तों। अगर वो संविधान के अनुकूल नहीं होंगे, अगर वो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करेंगे तो हमारा सुप्रीम कोर्ट उस कानून को अवैध घोषित कर सकता है। इसके अलावा चेयरमैन सर ने पूछा, न्यू एजुकेशन पॉलिसी पूछी गई इनसे। इसके अलावा ये लास्ट में बोल रहे हैं माई ऑब्जर्वेशन, इंटरव्यू बहुत ही सब्जेक्टिव था, सेल्फ असेसमेंट करना बोर्ड बड़ा मुश्किल लग रहा है ऐसे क्वेश्चन से। कटारा सर का बोर्ड बहुत कम टाइम दे रहा है रहा था, बट जल्दी जल्दी निपटा रहे थे, मैक्सिमम लोगों को 10-15 मिनट ही दिए। दोस्तों इन्होंने बिल्कुल सच्चाई ली है, मैक्सिमम लोगों को 10-15 मिनट ही मिल रहे हैं। जो ज़्यादातर लोग बोल रहे हैं 20 मिनट, 26 मिनट, 24 मिनट, तो मुझे कहीं ना कहीं वो सच्चाई नहीं लगती, क्योंकि जितने इंटरव्यू मैंने डिस्कस किए हैं ना उसमें जो मेरे पर्सनल जानकार हैं उसमें से मतलब 4-5 हम लोग पर्सनली कनेक्ट थे, 7 मान लो, 7 कैसे 10 लोग तो पर्सनली कनेक्ट है ही।
तो दस लोगों में से सात का इंटरव्यू हो चुका है और सात के इंटरव्यू में से मुझे अब तक यही पता चला है कि जैसे मेरा भी सोलह सत्रह मिनट ही चला था, किसी का भी इंटरव्यू सत्रह अठारह मिनट से ज़्यादा नहीं चला है हम सात लोगों में से, ठीक है। और ये मतलब और बाकी क्योंकि मेरे पर्सनली जानकार नहीं है, ग्रुप्स पे आते रहते हैं तो मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। तो मतलब जो छब्बीस मिनट मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि उनको अंदाज़ा लगाने में थोड़ा सा असेसमेंट करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। हम अंदर जाते हैं हमें पता नहीं चलता। मैंने आपको बोला था मैं स्टॉप वॉच लगा के गई थी, तो मुझे मेरा फिक्स पता है कि मेरा इतनी देर चला था, ठीक है। तो हमें ऐसा लगता है कि हमने बहुत बहुत देर से बैठे हैं, बीस मिनट तो हो ही गए होंगे, पच्चीस मिनट तो हो ही गए होंगे। एक्चुअली वो होता नहीं है, सभी को इतना ही टाइम दिया जा रहा है। तो जिसके भी अगर पंद्रह मिनट चल रहा है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली सभी लोगों का पंद्रह मिनट ही चल रहा है, जो मतलब वो गलत मतलब I think जहाँ तक मेरा असेसमेंट है, मैं सोच समझ पाई हूँ इतने सारे इंटरव्यू डिस्कशन के बाद में, I think वो गलत है कि जो लोग कह रहे हैं कि हमारा बीस पच्चीस मिनट चला, इन्होंने बिल्कुल सही कहा है, मैक्सिमम लोगों को दस पंद्रह मिनट ही मिल रहे हैं। क्योंकि देखिए मेरे, मेरा जो चला था, मेरा चला था शायद पंद्रह मिनट या सोलह मिनट, मैंने आपको मेरे वीडियो में डिस्कस किया था। तो जब, और मेरा पहले ही नंबर पे था, ठीक है। तो जब मैं इंटरव्यू दे के गेट के बाहर पहुंची ना, उससे पहले जैसे अलग-अलग बोर्ड चल रहे थे, मेरे साथ पाँच सात बोर्ड और चल रहे थे, उनके कितने सारे बच्चे वहाँ पे खड़े थे, जबकि मैं भी पहले नंबर पे थी, तो वो भी तो पहले नंबर पे होंगे, तो वो कितने सारे दे के बाहर आ चुके थे। इसका मतलब ये है कि मुझसे भी पहले उनको छोड़ दिया गया, तो उनका तो दस मिनट ही चला होगा, अगर मेरा सोलह मिनट में चला तो उनका तो तेरह चौदह मिनट ही चला होगा, है ना। तो इसलिए कि जिन लोगों को लग रहा है कि भाई इनके तो बीस बीस पच्चीस मिनट चल रहे हैं, छब्बीस मिनट चल रहे हैं, उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है। इंटरव्यू सभी के इतने चल रहे हैं। जो लोग लंबा बता रहे हैं उनके कहीं ना कहीं असेसमेंट में गड़बड़ी हो रही है, नहीं समझ आ रहा है, उनको लग रहा है कि शायद इतना तो चला ही होगा, बाकी सब लोगों के एवरेज पंद्रह मिनट ही चल रहे हैं, ठीक है। तो ये था दोस्तों इनका इंटरव्यू, शानदार लगा हमें तो सर, अच्छे मार्क्स आएंगे और अच्छी रैंक सिक्योर हो, ऐसी हम दुआ करते हैं आपके लिए। और ऐसे पर्सनालिटी से दोस्तों बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है। इतनी सारी हॉबीज़, देखिए इतनी सारी हॉबी रखने का मतलब ये हो गया कि कितने सारे क्वेश्चन तो देखिए ट्रैवलिंग के कितने सारे क्वेश्चन, मोबाइल फोटोग्राफी से भी क्वेश्चन, ब्लॉग राइटिंग से भी क्वेश्चन, डिस्कशन आईआर से हुआ ही है इनके, तो कितने सारे क्वेश्चन, ज़्यादातर इंटरव्यू इनका सेवेंटी परसेंट इंटरव्यू तो इनकी हॉबी से हो गया, बाकी थर्टी परसेंट इनके डीएफ से और सब्जेक्ट से हो गया। तो अगर आप लोगों को भी इंटरेस्ट आता है ऐसी चीज़ों में तो आप लोग भी ऐसी हॉबीज़ तैयार कर सकते हो, अगर आप चाहते हो कि आपका इंटरव्यू सिर्फ हॉबीज़ पर ही जाए, आपके अकॉर्डिंग ही जाए। तो दोस्तों ये था आज का इंटरव्यू, उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe my channel, और ऐसे ही वीडियो आप और चाहते हो तो बने रहिए चैनल के साथ में। और हम में से जो भी लोग इंटरव्यू देने जा रहे हैं, अगर वो अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हैं तो करते रहिएगा प्लीज़, क्योंकि आप अगर आप लोगों को कहीं ना कहीं वीडियो से मदद मिली है तो आने वाले जो भविष्य में बच्चे हैं, आर एस के भी बचे हुए हैं, ए एन के भी हैं, एफ एस ओ के भी इंटरव्यू है, तो उन लोगों को भी कहीं ना कहीं मदद मिलती रहे। बाकी आज वीडियो देखने के लिए thank you so much.